नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना। आज दोस्तों हम चर्चा करेंगे magha nakshatra के बारे में। इससे पहले जैसे कि हमने कहा कि सताईस नक्षत्र टोटल होते हैं, यदि हम इनके तीन पार्ट करें, और क्योंकि सताईस नक्षत्रों के नौ जो हैं नक्षत्र स्वामी होते हैं, मतलब तीन पार्ट करें तो हर पार्ट जो है वो केतु का नक्षत्र से शुरू होकर बुध के नक्षत्र पर खत्म होते हैं। पहले पार्ट में हमने बात की थी अश्विनी नक्षत्र से लेकर अश्लेषा नक्षत्र तक। अब दोबारा हम जो हैं दसवें नक्षत्र की बात करेंगे जो कि magha nakshatra है और इसका स्वामी भी केतु है। और मघा से लेकर ज्येष्ठा तक हम जो अठारह नक्षत्र हैं उनकी बात करेंगे। सो आज हम बात करने जा रहे हैं magha nakshatra की। जैसे कि कहा कि सताईस नक्षत्रों में ये दसवां नक्षत्र है दोस्तों। magha nakshatra पांच तारों से मिलकर बनता है दोस्तों। magha nakshatra के स्वामी जैसे कहा कि केतु ग्रह हैं। magha nakshatra का विस्तार, हाँ यहाँ पर क्या है कि जो तीन हमने पार्ट बनाने हैं, पहला पार्ट जो था नौ नक्षत्रों का वो मेष राशि से शुरू होकर कर्क राशि पर खत्म हो जाता है। अब दोबारा जो दूसरा पार्ट हम शुरू करेंगे केतु से, केतु का जो नक्षत्र मघा वहां से लेकर ज्येष्ठा जो बुध का नक्षत्र है, ये दोस्तों सिंह राशि से लेकर वृश्चिक राशि के बीच में आते हैं। तो जो magha nakshatra है ये सिंह राशि में आता है और इसका विस्तार जीरो डिग्री से तेरह डिग्री बीस मिनट तक होता है। मतलब चारों चरण magha nakshatra के सिंह राशि में आते हैं। वैसे तो KP सॉरी Vedic astrology में आ, जो केतु है उसको इतना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि ये एक आ, अलगाववादी ग्रह जिसे कहते हैं, सेपरेटिव नेचर होती है इसकी। लेकिन यदि हम बात करें magha nakshatra की, तो जो इसका प्रतीक है दोस्तों वो है शाही सिंहासन। अब ये नक्षत्र मतलब सिंह राशि के अंतर्गत आता है और काल पुरुष कुंडली के हिसाब से जो सिंह राशि है फिफ्थ भाव में आती है। थोड़ा सा बस उसे समझने की जरूरत है तो बड़ा आसानी से हम समझ जाएंगे कि magha nakshatra की क्या क्वालिटीज है। तो दोस्तों जैसे कहा कि magha nakshatra का प्रतीक जो है वो शाही सिंहासन है। magha nakshatra अपने इस प्रतीक चिन्ह के माध्यम से देखिए पद, प्रतिष्ठा, विरासत, शक्ति, नेतृत्व, महानता और अधिकार को प्रदर्शित करता है। magha nakshatra के अधिपति देवता दोस्तों पितर होते हैं हमारे। magha nakshatra ऐसा नक्षत्र माना जाता है जहां हमारे पूर्वज निवास करते हैं और पृथ्वी पर अपने परिवार के साथ पुनर्जन्म के अवसर की प्रतीक्षा करते हैं। magha nakshatra महत्वपूर्ण और उच्चतम श्रेणी के लोगों का जहां उनको रिप्रेजेंट करता है।
मघा का अर्थ होता है शानदार और शक्तिशाली। magha nakshatra में शक्तिशाली आत्माएं जन्म लेती हैं। magha nakshatra में राजा या राष्ट्रपति पैदा होते हैं दोस्तों। magha nakshatra का सीधा संबंध शासन करने और पदभार संभालने से होता है। magha nakshatra कुछ हद तक अहंकार भी दे सकता है, क्योंकि जब पद प्रतिष्ठा आपके पास होगी तो इंसान के अंदर अहंकार आ ही जाता है दोस्तों। लेकिन इसका मुख्य उद्देश्य कर्तव्य निष्ठा और लोक कल्याण करना होता है, जैसे कि एक राजा का फर्ज होता है। ऐसे व्यक्ति नेतृत्व क्षमता वाले, परोपकारी, विशाल हृदय, गौरवशाली और प्रतिष्ठित होते हैं दोस्तों। तो इसको चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी दोस्तों को, मित्रों से कहना चाहूँगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, कि दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल के बटन को दबाना मत भूलिए, क्योंकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो Vedic astrology से रिलेटेड हो या फिर KP Astrology से, आप उसे मिस ना करें। और इक्कीस इसी के साथ मैं आप दोस्तों से ये भी कहना चाहूँगा कि यदि आपकी भी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, लेकिन फीस एप्लीकेबल रहेगी दोस्तों। तो दोस्तों जैसे हमने बात की कि इस magha nakshatra का जो स्वामी है वो केतु होता है और अधिपति देव हमारे पूर्वज, हमारे पितर होते हैं। गण राक्षस होता है, तत्व जल होता है, उद्देश्य अर्थ होता है और दोष कफ होता है, लिंग स्त्री होता है। magha nakshatra में जन्मे व्यक्ति बाहर से कठोर हो सकते हैं, जैसे कि एक राजा होता है, लेकिन इनके अंदर दयालुता का भाव भी छिपा होता है। ये आत्मविश्वास से भरे होते हैं। इनको अपने कार्य में टोका टाकी बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। ये हर फील्ड में सबसे आगे रहना चाहते हैं। मान सम्मान प्राप्त करना ऐसे लोगों का मुख्य लक्ष्य होता है, जो कि एक राजा चाहता है हमेशा। यश और सम्मान पाने के लिए ये खूब मेहनत करते हैं। ये ईमानदार, दृढ़ निश्चयी, जब इन्हें क्रोध आता है तो उसे रोक पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। सबको संरक्षण देना इनका स्वभाव होता है। ये सब के प्रति दयालु होते हैं, किसी को कोई भी कष्ट हो तो उसकी मदद के लिए हमेशा तैयार रहते हैं दोस्तों। ये वैसे तो किसी को कुछ नहीं कहते, लेकिन अगर कोई इन्हें छेड़े तो फिर ये उसे छेड़ते या छोड़ते सॉरी नहीं है। इनमें दोस्तों तार्किक शक्ति प्रबल होती है। इनको वाद विवाद करना और उसमें विजय प्राप्त करना अच्छा लगता है। ये फ्यूचर को अच्छा बनाने के प्रयास में हमेशा लगे रहते हैं। ये आदर्शवादी होते हैं, किंतु यथार्थवादी जीवन व्यतीत करते हैं। दोस्तों ये आसानी से किसी बात के अर्थ को समझ लेते हैं, क्योंकि फिफ्थ भाव बुद्धि से रिलेटेड भाव है दोस्तों। मतलब जब भी हमें नक्षत्र के बारे में समझना हो दोस्तों, तो हमें उस नक्षत्र जिस चीज़ को मतलब वो प्रतीक है उसको पकड़िए, राशि को पकड़िए, भाव को पकड़िए, तो बहुत ज़्यादा। और यदि आगे चरण को पकड़ लें तो हम बड़ा इजीली समझ सकते हैं कि किसी जातक का जन्म इस नक्षत्र और इस चरण में हुआ है।
तो दोस्तों कहने का मतलब कि ये जो जातक होते हैं ये बड़ा आसानी से किसी बात के अर्थ को समझ लेते हैं। स्वभाव से ये अधिक बोलने वाले होते हैं। हालांकि अपने शब्दों का जो सिलेक्शन है ये बड़ी समझदारी के साथ करते हैं। काम करते समय ये कभी कभार ज़्यादा उत्सुक दिखाई देते हैं। धर्म के सिद्धांतों का पालन करते हैं। दूसरों के उपदेशों के प्रति संवेदनशील भी होते हैं। दोस्तों ये अवसर पर लोगों के कई समूहों को एकजुट कर पाने में सक्षम होते हैं। ये स्वभाव से थोड़ी जिद्दी भी होते हैं। इनको किसी के अधीन काम करना पसंद नहीं होता। ये साहसी स्वाभिमानी होते हैं। ये जीवन में आने वाली परेशानियों से घबराते नहीं, बल्कि उसका डटकर मुकाबला करते हैं। ये केवल अपने मन की सुनना पसंद करते हैं। दोस्तों ये अपने कार्यों को पूरा निष्ठा और ईमानदारी के साथ करने में विश्वास रखते हैं। ये अपनी शान शौकत पर धन खर्च करने में संकोच नहीं करते। ये अधिकतर प्रशासकीय पद पर कार्य करते हैं। इनमें नेतृत्व करने की अद्भुत शक्ति होती है। ये अच्छे नेता बन सकते हैं। ये ऐसा जीवन साथी चाहते हैं जो भरोसेमंद और वफादार हो। इनका प्रेम एक जगह केंद्रित और बेहद सराहनीय होता दोस्तों। ये अपने जीवन साथी के प्रति पूरी तरह से समर्पित होते हैं। ये अपने प्रेम को मरते दम तक निभाते हैं। जब परिवार की बात आती है तो ये उनके लिए जो भी संभव हो वह अवश्य करते हैं। इनका व्यक्तित्व बेहद जोशीला होता है। ये अपने प्रेमी के साथ अधिक से अधिक समय बिताने का प्रयास करते हैं। ये अपने व्यक्तिगत जीवन और अपने जीवन साथी के विषय में किसी का दखल पसंद नहीं करते। इनका अनोखा अंदाज विपरीत लिंग के लोगों को बहुत आकर्षित करता है। इनका वैवाहिक जीवन शांति और सुखपूर्वक व्यतीत होता है। इनको सरकारी राजनीतिक पद खूब भाते हैं। प्रबंधन, शिक्षा, व्यवसाय में ये पूरी तरह से कामयाब रहते हैं। अधिकतर ये उच्च स्तर के काम करना पसंद करते हैं। उच्च अभिलाषी होने के कारण प्रत्येक काम और व्यापार को बड़े पैमाने पर करते हैं। इनमें वैभवशाली और रईसी जीवन यापन करने की प्रबल इच्छा होती है। धन संबंधी मामलों में ये भाग्यशाली साबित होते हैं। इनके कामों को देखकर लोग आश्चर्य में पड़ जाते हैं। स्वर्ण, पीतल, हीरा, जवाहरात के जो काम होते हैं इनको बहुत लाभ देने वाले होते हैं। इनके लिए वास्तव में काम की कोई कमी नहीं होती। इनको व्यस्त रहना पसंद होता है। सिंगिंग या साहित्य के ये प्रेमी होते हैं। इनको अभिनय या मनोरंजन जैसे कलात्मक कार्य पसंद होते हैं। ये स्वाभाविक रूप से ऐसा काम पसंद करते हैं जिसमें ये अपने मालिक स्वयं हो। दोस्तों अब दोस्तों बात करें यदि इनके पारिवारिक जीवन के बारे में, तो पारिवारिक जीवन में जो है इनका हमेशा संतोषप्रद ही रहता है और जीवन साथी के साथ ये तालमेल बनाकर जीवन जीने की हमेशा इच्छा रखते हैं। वैवाहिक जीवन का आनंद प्राप्त करते हैं। लेकिन यदि पाप ग्रहों का प्रभाव आ जाए तो स्थिति बदल भी सकती है। संतान की सुख की प्राप्ति होती है और संतान की जिम्मेदारियां उठाने को हमेशा ये तैयार रहते हैं। हाँ, रही बात स्त्री पक्ष की, तो थोड़ा सा यहाँ पर कह सकता हूँ, आप कह सकते हैं कि जो स्थिति है वो सुविधाजनक नहीं भी हो सकती और वाद विवाद जो है इन दोनों के बीच में थोड़े से उभर भी सकते हैं।
जातिका का व्यवहार, मतलब जिस जातिका का जन्म magha nakshatra में हो, रिश्तों में मानसिक तनाव थोड़ा सा ला सकता है। पुत्र संतान प्राप्ति का लेकिन सुख इनको जरूर प्राप्त होता है। बात करें इनकी हेल्थ की तो ये दसवां नक्षत्र है और इसमें जो है हमारी पीठ, दिल, रीढ़ की हड्डी, स्प्लीन और मेरुदंड का जो तीसरा भाग, पिछला भाग है वो आता है, जिसके साथ ही नासिका और साथ ही आपकी ठोड़ी को magha nakshatra का अंग माना जाता है। अब यदि ये नक्षत्र दोस्तों हमारे जो चार्ट है वहाँ पर पीड़ित होगा तो व्यक्ति को हेल्थ संबंधी समस्याएं जो है उभर सकती हैं। अच्छा, नेत्रों से संबंधित मतलब कम दिखना, ऐसा रोग भी इनको हो सकता है। रक्त से जुड़े कुछ रोग हो सकते हैं और महिलाओं के लिए गर्भाशय की परेशानी या हिस्टीरिया का प्रभाव हो सकता है। कफ पित्त से संबंधित रोग भी इन जातकों को प्रभावित कर सकते हैं दोस्तों। अब बात करें थोड़ा सा इनके व्यवसाय के बारे में खुलकर, तो इस नक्षत्र में या इस नक्षत्र से संबंधित जो काम, कामों में जो है प्रशासक के काम, ठीक है, प्रबंधन के काम, राज्य सत्र में उच्च अधिकारी वर्ग के काम में आप भाग ले सकते हैं। समाज में धनी मानी प्रतिष्ठित व्यक्ति जैसे सेठ, साहूकार, उद्योगपति, बड़े व्यापारी, संस्थान के अध्यक्ष, वकील, न्यायाधीश, ऐसे कामों का भी मौका जो है जीवन में आपको मिलता है दोस्तों। पॉलिटिशियन, इतिहासकार, प्रवचन करने वाले, कला से जुड़े और नाटक में काम करने वाले ऐसे जातक हो सकते हैं। तंत्र, ज्योतिष, दुर्लभ वस्तुओं का व्यापार करना, जो जैसे कि नग नुग जैसे इन चीज़ों का व्यापार करना, और भवन निर्माण के क्षेत्र से, और दूसरी बात इमारतों, संस्कृत सभ्यता से जुड़े काम magha nakshatra की सूची में आते हैं। अपनी स्पष्टवादिता और व्यापार बुद्धि, व्यापारी बुद्धि जो होती है इनकी, उसके चलते आप कारोबार में अधिक समय तक मतलब ठीक चल पाते हैं या टिक सकते हैं। नौकरी और व्यापार दोनों ही क्षेत्रों में आप हाथ आजमाते हुए देखे जा सकते हैं। इन सब के अलावा भी यह भी ध्यान रखना चाहिए कि ये गंडांत मूल संज्ञक नक्षत्र भी है दोस्तों, इसलिए इस नक्षत्र में जन्मे जातकों के संभावित अरिष्ट निवारण के लिए आगे सत्ताईस दिन बाद, मतलब इनके जन्म के बाद, जब magha nakshatra की दोबारा वापसी होती है तो उस दिन नक्षत्र शांति आपको करवा लेनी चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों बात कर लेते हैं magha nakshatra के चारों चरणों के बारे में। जिन जातकों का जन्म magha nakshatra के पहले चरण में होता है तो ऐसे जातक जो होते हैं दोस्तों क्रोधी स्वभाव के होते हैं, क्योंकि इस चरण के स्वामी मंगल हैं, जिसके कारण इनका जो स्वभाव है ऐसे जातकों का वो थोड़ा सा मजबूत दर्शाता है कि इनका स्वभाव मजबूत होगा। जातक जो है बहुत शक्तिशाली और थोड़ा सा अभिमानी, उच्च स्थिति प्राप्त, न्यायाधीश और अधिकार युक्त होते हैं और इन्हें कट्टर दुश्मनी कारक शक्ति जो है अधिक, उसका उपयोग करने पर थोड़ा सा अपने आप पर कंट्रोल रखना चाहिए। मतलब यदि कोई दुश्मनी हो तो गुस्से में, अहंकार में आकर तो बहुत ज़्यादा उसके ऊपर वार करना, उस चीज़ों से थोड़ा सा इनको बचना चाहिए। जिन जातकों का जन्म दूसरे चरण में होता है तो इसका स्वामी शुक्र होता है, तो व्यवहार में इनके शालीनता होती है शुक्र की वजह से, लेकिन फिर भी थोड़े अभिमानी होते हैं। कारण यह अहंकार युक्त कह सकते हैं, अहंकार होता है इनको। कारण यह है कि magha nakshatra जो है वो सूर्य के राशि में पड़ता है, सिंह राशि में, इनके पास भी अधिकार और शक्ति होते हुए भी, लेकिन ये जो थोड़ा सा देखिए इनकी क्वालिटी में कूटनीति से भौतिक लक्ष्य को प्राप्त करते हैं ये। इस कारण जातक कूटनीतिक, राजनीतिक, प्रबंधक और प्रशासक आदि हो सकते हैं। जिन जातकों का जन्म तीसरे चरण में हो magha nakshatra के, तो ऐसे जो जातक होते हैं वो, क्योंकि इसका स्वामी जो है बुध होता है इस चरण का, तो जो ऐसे जातक होते हैं ये अति उच्च शिक्षा प्राप्त होते हैं दोस्तों। और जिनका जन्म जो है चौथे चरण में हो और इसका स्वामी जो है चंद्रमा होता है, और चंद्रमा की नेचर आप जानते ही हो, तो ऐसे जो जातक होते हैं कोमल शरीर के होते हैं, त्वचा थोड़ी सी त्वचा जो है उसमें चमक होती है, आंखें इनकी बड़ी पुतली काली, आवाज़ में थोड़ा सा रूखापन होता है। अधिकार प्राप्त जातक के लिए शुभ नहीं है, मतलब कि ऐसे जातक जिनका जन्म magha nakshatra के चौथे चरण में हुआ हो और चौथे चरण का स्वामी चंद्रमा जैसे हमने कहा, और चंद्र की क्वालिटी हम जानते ही हैं, तो यदि ऐसे लोगों के पास अधिकार हो ना, तो उस समय ये लोग महत्वपूर्ण निर्णय के मतलब कोई भी लेना हो, ठीक है ना, उस समय ये भावुक होकर अपने लगाव के प्रति जो है झुक जाते हैं। इस तरफ इन लोगों को थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत होती है। अब बात कर लेते हैं magha nakshatra के उपायों के बारे में। जैसे कि हमने कहा कि इनके जो magha nakshatra के जो हैं देवता हैं वो पूर्वज होते हैं, तो हमें अपने पूर्वजों का जो है सम्मान करना चाहिए। उनकी जो नियत तिथि होती है या विशेष अवसर होते हैं, वहाँ अपने जो पूर्वज हैं या पितर हैं जिन्हें कहते हैं, उनको याद करना चाहिए और उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद जातक को बुरे प्रभावों से बचाता है दोस्तों। इसके अलावा भी माँ काली और भगवान शिव की उपासना भी इस नक्षत्र के जातकों के लिए शुभ फलदायक होती है। सुनहरे, पीले और गहरे रंग के रेशमी वस्त्र धारण करना इन जातकों के लिए लाभदायक होता है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी थोड़ी सी चर्चा magha nakshatra के बारे में। आशा करता हूँ चर्चा आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इसका वीडियो का लिंक अपने दोस्त मित्रों के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी चर्चा से लाभ उठा सके। तो मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।